Hello guys, welcome back to my channel. And guys, आज मैं आपको बताने वाला हूँ नियॉन लव थीम एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो नियॉन लव थीम एप्लीकेशन क्या है और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाना है और नियॉन लव थीम एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे अपने फ़ोन में ओपन करना होगा। अब जैसे ही आप अपने फ़ोन में नियॉन लव थीम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इसे कैसे यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद कंटिन्यू टू ऐप के ऊपर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरह से ये एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर सबसे पहले इसकी टर्म्स एंड कंडीशन एग्री करेंगे हम यहाँ पर, और उसके बाद देखते तो यहाँ पर हमारे सामने ये कीबोर्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखते सबसे पहला जो ऑप्शन हमारे सामने कीबोर्ड का आ रहा है, देखते नीचे की साइड में यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी मिलेगी। फर्स्ट में कीबोर्ड है, जहाँ पर हमें बहुत सारे अलग अलग कीबोर्ड मिलेंगे, जैसे ये वाला फर्स्ट वाला कीबोर्ड, और नीचे की साइड में देखेंगे तो अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो हमारे सामने कीबोर्ड आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट वाला कीबोर्ड है। सेकंड वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने थीम का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर अलग अलग हमें थीम मिल जाएगी जो कि है यहाँ से हम अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें लाइव है, फोर डी है, ग्रेविटी है, अलग अलग यहाँ पर हमें जो थीम देखने को मिल जाती है, ठीक है। और गाइस थर्ड वाला ऑप्शन है, देखते तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम देखेंगे स्टिकर्स हमें यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अंदर हम देखेंगे स्टिकर्स है, कुल फॉन्ट है। स्टिकर्स पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे स्टिकर्स आ जाएंगे। कुल फॉन्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अलग अलग फ़ॉन्ट्स हमारे सामने आ जाएंगे। साउंड के ऊपर क्लिक करेंगे तो अलग अलग साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे और टेक्स्ट फेस में भी यहाँ पर हमें जो टेक्स्ट फेस मिल जाता है, ठीक है। तो इसमें से कोई भी अगर आपको ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हो। और लास्ट वाला ऑप्शन जो हमारे सामने सेटिंग वाला आ जाएगा, ठीक है। इसके अंदर जो भी प्री इंस्टॉलेड रहेंगे कीबोर्ड वगैरह वो सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे और जो भी आप डाउनलोड करेंगे वो यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन में आपको जो है मिल जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो कीबोर्ड वाला ऑप्शन है सबसे फर्स्ट वाला, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये कीबोर्ड मैं आपको सेट करके बता देता हूँ कि किस तरह से आपको इसके अंदर जो है कीबोर्ड थीम वगैरह आपको सेट करनी है। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वाला कीबोर्ड हम सेट करना चाहते हैं तो अप्लाई कीबोर्ड के ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट वन के ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद गाइस यहाँ पर इसकी जो परमिशन है वो यहाँ पर हम सेट करेंगे, नियॉन लव थीम यूज़ करेंगे, एक्टिवेट करेंगे। अब जैसे ही एक्टिवेट के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ये जो है एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर स्टेप टू वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद इसकी जो कीबोर्ड में नियॉन थीम को हम सेट करेंगे, ठीक है। जैसे नियॉन लव को सेट करेंगे उसके बाद यहाँ पर एक ऐड शो होगी जिसे ऊपर की साइड से हम क्लोज करेंगे और उसके बाद एक तो कीबोर्ड यहाँ पर हमारा जो है सेट हो चुका है। इस तरह से हमारा जो कीबोर्ड है वो सेट हो जाएगा और टाइपिंग यहाँ पर हो रही है, ठीक है। इसी प्रकार से जो भी कीबोर्ड आप सेट करना चाहते हो अपने हिसाब से जो है अपना कीबोर्ड जो है सेट कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा और भी ऑप्शन यहाँ पर आपको जो है मिल जाते हैं। इस तरह से गाइज यहाँ पर आप जो भी कीबोर्ड वगैरह ऐड करना चाहते हो, मतलब थीम वगैरह सेट करना चाहते हो, वो ईजिली यहाँ पर जो है सेट कर सकते हो। अपने होम स्क्रीन में अगर आपको थीम सेट करनी है तो वो भी यहाँ पर ईजिली आप इस तरह से जो होम स्क्रीन में थीम वगैरह जो है सेट कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में नियॉन लव थीम एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।